नमस्कार मित्रगर्ण मैं एरुन पांडे आज आप सबके लिए लेके आया हूं जून 2014 में हुए योजिसी नेट जयार्फ के संस्कृत के तृतिये प्रश्ण पत्र को इस प्रश्ण पत्र में कुल 75 भुविकल्प ये प्रश्ण है सभी प्रश्णों में जहां जहां रगवेदिये पुरुष शूक्ते कती मंत्रा संती रगवेदिये पुरुष शूक्त में कितने मंत्र हैं बहुत ही सरल प्रश्ण है इसका सही उत्तर है सोलह मंत्र है रगवेदिये पुरुष शूक्ते शोड़स मंत्रा संती पुरुषूक्त प्राया सब को याद होता है सह पुरुशूक्ट रगवेद बीदि है कि रगवेद में और अपने पाठिक करम में पुरुशूक्त रगवेद वाला है यजुर्वेद में और रिख्वेद में समानता हैं दोनों में सोला ही मंत्र समानता है ओर लिख्वेद में सभूमिम विसवतो वृत्वा ऐसा मिलता है थोड़ा सब्द बदल जाते हैं ऐसे भी हैं कहीं धिर दूसरा प्रश्ण है साम वेधश रण्यका अर्ण्यक का तो इसमें से यह जानना है साम वेध का कौन आर्ण्यक यह है मिरशल पहला ही विकल्प एक न एक ब्राम्भन है न और दिया अर्ण्यक नारदी शिक्षा है आरन्यक तो सुना नहीं है और जैमिनी ये ब्राम्हण मिलता है कत्यंगुल खाता वेदि भवती कितनी अंगुल की वेदी होती है वेदी जो होती है कितने नाव की होती है ये उसका प्रश्ण है ब्राम्हण ग्रंथों में भी इसका विवेचन मिलता है और ज्यादा तर शुल्बसुत्रों में इसका विवेचन मिलता है तो कितने उंगली की होती है इसका सही उत्तर है की नंगली त्रियंगुल खाता वेदी भवती अरग्वेदे स्वरितस्वराह प्रदर्स्यते अच्छा प्रश्ण है रग्वेद में स्वरितस्वर कैसे प्रदर्सित होता है तो अधा नहीं अधा तो अनुदात्तस्वर प्रदर्सित होता है उपरिश्यत यह नहीं है उपरिश्टात हो बच्वएद रथर्वएद तीनों जगह स्वारित जगायर अ mae अँप्र खड़ी लाइन होती है सब इसमें कोई जगाया उप Vanessa अप्रयोग है या प्रयोग कैसा है दो कि कार्मि क्लिक है या वैदिक या द्रक्षिक ने देवाई अप्रयोग नहीं होता है यह वैदिक प्रयोग है जना सहा, वेदा सहा, बहुवचन में जो अस्प्रत्य होता है, जस्प्रत्य, सुवजस्वाला, उसमें ये ऐसे रूप बना लेते हैं, देवा सहा, वैदिक वियाकरण में ऐसा बनता है दर्सपूर्णमास यागत्स्य का दक्षणा, दर्सपूर्णमास याग अगर हो रही है, तो उसमें क्या दक्षणा देनी चाहिए, दर्सपूर्णमास याग की दक्षणा क्या होनी चाहिए, अन्वाहार्य दक्षणा होती है, यह इस शब्दावली हैं, कुछ इस जोग कहां पर मिलता अगर आपने सिलेबस को ही ध्यान से देखा है तो आप इसको जान जाएंगे कि काल सूप्त अथर्व वेद के तीन सूप्त अपने पाठ्ठ करम में हैं काल सूप्त राष्ट्रा भिवर्धन शूप्त और प्रत्वी सूप्त प्रत्वी सूप्त 12.1 है काल सुक्त से लेपस में तो आपको लिखा हुआ 10 पॉइंट-3 मिलेगा लेकिन अथरवेद काप 10 पॉइंट-3 निकाल लेंगे तो वहां काल नहीं है वस्तुत तहा काल सुक्त उन्नीस पॉइंट-3.30 में नहीं यह साथ कहां होता है तो हम थोड़े ना बताने जाएंगे आपको ना सिदी ये सुक्त में या फिर इसमें देख लेंगे ये ये उश्थ सूक्त में भी साथ ही मंत्र है ये साम सूच सकते के नोपनिषद क्यों के नवेदेन संबध्धा ता इसका सहरे उत्तर है केल ईपनिषद और चांदोग्या उपनिशद ये दो गिषी त आम वेद से संबध्ध्r संबध्धे संबंध् उपनिशद हैंग निपसट मेरे और श्वेत रे जंबेश़्ित हैं उपनिशद जो दस उपनिशदों के अंदर अंतर्भूत नहीं है। 12 उपनिशद माना जाता है। अथर विवेद से संबध्ध उपनिशद मिलते हैं आपको प्रश्ण उपनिशद मुंदक उपनिशद और मांडू के उपनिशद। कठोपनिशदनुसारम महतफपरम की मस्ती अगर आपको कठोपनिशद याद है तो आप इसको सही उत्तर कर पाएंगे महतफपरम अभ्यक्तम अभ्यक्तात पूरुशपरहा पूरुशान परंकिंचित साकाश्ठासा परागतिही महतफपरम अभ्यक्तम महत से पर क्या है अभ्यक्त है महा किस से किस से इंद्रिय भ्यापरा शर्था ऐसा कि शुरुवात किरते हैं कि इंद्रिय इंद्रियों से पर कौन है अर्थ, अर्थ से पर क्या है मन, मनसस्तु परा बुध्धी, मन से पर क्या है बुध्धी, और बुध्धी से पर क्या है आत्मा, बुध्धेर आत्मा, महान परा, और फिर उससे आत्मा से पर क्या है महत, महत से पर क्या है अव्यक्त, अव्यक्त से पर क्या है पुरुष और पुरुष से पर कुछ नहीं है पुरुषाद नपरम किंचित ऐसा क्रम वहां दिया गया है कठोप निशद में पहले अध्याय की तीसरी वल्ली में आप इसको वरण के रूप में देख सकते हैं यूँशा वासय दिशा कथम अमरितमसनुत्य इशा वहांसय के आधार पर अम्रित कैसे प्राप्त होता है है अब देखिए इसके लिए दो उत्तर हो सकता है वीद्यया मृत मसनुत्य ये फोड़ा सरल हो जाता इसलिए दूसरा वाला दो मंत्र हैं जैसे पनते हैं इसके लिए आपको 14 नम्बर मंत्र याद रखना संभूतिम चे विनाशम चे यस्तदवेदो भेंश हृइंगा जो जानता है तो वो विनाशयनम्रट्यमतिवयुका तरण कर जाता है और संभूत्याम्रटमसयु क के द्वारा-त्य जानता है कि भी सोट्रस्ट्रव एन गिंदर प्रतिषथयुद हिस्ट बनिदर्य मंत्रान से प्राप्त होता है कि यह मंत्र कहां प्राप्त होता है यह सभी देखे लगातार इसमें आपको विशेश ध्यान देना प्रभवाप्यव यह तो बहुत ही सरल प्रस्ट है अगर आपको उपनिशद याद है यहां प्रश्ट इसका सही उत्तर होगा यह कहां प्राप्त होता है उक्ति तो इसका सही उत्तर है कठो पनिशद में इसके बाद अगला प्रश्ट है उत्तब्धम वागेव गीथो त्वगीथा चेती उद्गीथा यहां उक्ति किसमें है तम अनिश्वन्दे कह सकता हूं कि यहां उक्ति व्रहदार अन्यक उपनिशद में क्यों क्योंकि और तीन उपनिशद मुझे 25 साहजाद है केनों पनिश निशक्ति कई सकते हैं कि यहां उपनिशद का मंत रहे है गया इसके बाद झारत है पंदरा नंबर थी जाना मैस्य सटुमिक्म यहां भी प्रस्वन उपनिश्दों का ही है यह अन्यों यहौणत्तर wreint नीशका प्रेंपरश्ण का परश्ण है और यह आपी इसके लिए कि ल सम्हानंत वर दूसरी बखली जो है तो स्मय अण्यों कर आत्मा तरा है कि यह सभी प्रकार आत्रमा का बारणां गया है अगर जातिती प्रकार प्रकारन मिल जाएगा आपको तैत्रियों निश्द की दूसरी बल्ली में अब देख लेना ये बहुत महत्पूर्ण है हर एक प्रकार की आत्माओं के दक्षिन पक्ष उत्तर पक्ष आत्मा ये सब देखना है शश्यमिव मर्त्य पच्यते सस्यमिवा जाजयते पुनहा इतिकेन उक्तम बहुत ही अच्छा प्रश्ण है और यह कठोप निश्द का है शुरुवात में ही है नची की इता कहता है मर्त्य हा सस्यमिव पच्यते मृत्य लोग कैसा है फसल की तरह उगता है और फट फसल की तरह ही नश्ठ हो जाता है शस्य की तरह और नचा कि इता का यह वचन है कठोप निशद में प्रारंभ में है पहले ही अध्याई में अर्ट प्रातिस्छ अक्षा अनुसारम सोस्म वर्न कहा निच प्रातिस्छ आक्फ्य यानिस्थ वर्ण सोस्म कहे जाते अब सटर वर्ण में कौत सा है यह है पहला ही यह सोश्म काहाँ बा क्योंकि यह तवर्ग का धुतिय वर्ण है कि Soul सो इड़ा है यतिर मीड़ेत गर्ट पर फंवर्ण है यह पवर्ण का टर्थए वर्ण है तो प्राधम घुतिय वर्ण होये वह शोश्म्स्म को कौन होते हैं युग्म यानि दुतिय और चतुर्थ वर्ण इसके बाद अगला प्रश्ण है रिग प्रातिशाख्या नुसारम अगोश वर्णा का अगोश के लिए साथ 17 वर्णा है कुल रिग्वेद प्रातिशाख्य में वर्गे वर्गेच प्रतमाव अगोशव और अंत्य स्वर्टतेशाम अगोश है अर्एक वर्ग के प्रतमव यानि पहले और दूसरे वरणं अगोश होता है तॉप यहsych High सब्सक्राइब कर सकते हैं उसी का यह तीसरा प्रश्ण है ओकार आमंत्रितजाह प्रग्रियम ऐसा सूत्र है कि आमंत्रितजाह मतलब संबोधन कि अन्त में आने वाला ओकार प्रग्रिय कहलाता है पाणिय सूत्र के अनुसार संबुधव शाकल्य सेतावनार से सूत्र जो कहता है वही सूत्र शाकल्य के अनुसार जो प्रग्रिय कहते हैं वही यह यह प्रग्रिय कहते हैं लेकिन वहाँ इतव कहते हैं कि वहाँ इती पर में होना चाहिए यहां ऐसा कोई सर्थ नहीं पर संब । जो आते हैं यह सब यह से संबध्ध है अ अथर्विवेच से इसे पतलब चारों वेदों से संबध्ध जो सब ग्रिह सुत्रों को हमें याद करके रखना है त्रिष्टुप छंदस्य कि इंतों वर्ना भमन्ती त्रिष्टुप छंद में कितने वर्न होते हैं लुए बहुत ही सरल प्रश्ण हैए आपको चंदों का उक्रम याद रखना पड़ेगे गायत्री विश्टुप ब्रिहती पंग्ती त्रिष्टुब जगती तो आप पता चलेगा गायत्री में 24 उष्णिंग में 28 अनुष्टुब में 32 ब्रिहती में 36 पंग्ती में 40 और त्रिष्टुब में 44 फिर उसके बाद जगती में 48 अगर किसी भी छंद में 44 उधर नहें तो वह जगती छंद कहलाएगा ये 36 व जगती 28 वाला उष्णिक निरुक्तानुसारम दुतियो भावविकारा कहा निरुक्त में 6 विरकार बताये गए हैं जायते अस्ती विपरिणमते वर्धते अपक्षियते विनश्यति ये 6 क्रम से तो दूसरा है अस्ती तीसरा है विपरिणमते और पांचवां है अपक्षिय धनेश्यति एसमें दो नहीं दिये हैं पहльता वाला जायते और चोथा वाला बहरतते हैं फिर इसके बाद हम अग्रणी बड़ाती आग्रणी कोन होता है इसा द्व कि ढूता एंसा डिश्चिया किस देवता को बताया गया ग्रणी और बवती यह तो होता है अगनी इसका सही उत्तर है अगनी अग्रणीर भवती 24 नंबर प्रश्ण है वा इती निपातो वर्तते वा ऐसा निपात क्या है किस अर्थ में है वा निपात का अर्थ क्या है वो पमा है या शब्द में है या निशेद में है या समुच्चा है तो इसका सहीउत्तर होगा कि समुच्य अर्थ में है कुवा से निशेद कहीं नहीं कहा गया है सब्धार्थ भी नहीं कहा गया उपमा तो अहीं ही नहीं महाभाशे कूप खानकवत इत्युदाहर्णम कस्मिन प्रसंग्य उक्तम हां आथवा कुप खाना गवदे एतद्भविस्यति, ऐसा कहा है कि जैसे कुवा खोदने वाला व्यक्ति, कुवा खोदता है तो पहले उसको मिंटी लगती है, फिर उसी कुए में से पानी निकल आता है तो उस सेवा पवित्र भी हो जाता है, शुध भी हो जाता है, तो ऐसा तेखी यहां इत्यत्र का सब्दा इसमें नहीं बताया गया है घ्रट समण्धे में भी नहीं बताया सब्द के जानने में धर्म है इसमें सब्दों ज्याने धर्मा चे तता परेविए प्रा fortune आता है गरस शुब हैं इस विशे में जब चर्चा चलती है महाभास्य में तो महाँ पर ऐसा वरनन मिलता है कुप खानगवत एतत्भविश्यति यह भी महाभास्य का इत्रेग्षाम लक्षमीर निहता धिवाची उसमें बताते हैं तितव परिपवन भवति तुट्य वद्वा तुन्न वद्वा तुन्न वद्वा ऐसा यह कहां पर होता है तो टितवू परिपवनम्भवति क्या होता है वो परिपवन होता है पवित्र करने वाला परिपवन कैसा होता है दितवुद्वा तुन्नवद्वा ऐशा हो ग्या है तत वद्वा तुन्डावद्वा तत होने के कारण और तुल होने के कारण यह ति इसके बाद भिक्षुर्व प्रभूम उपत इस्थते वित्फुर्भू के पास उपत स्थित हुआ यहां पर आत्मने पद्व करने वाला सूत्र कौन सा है कि बहुत ही अच्छा प्रशन है अकर्म का यह जो मतलब यह भिक्षुक प्रभु मुपतिष्ठते यहां प्रशना आप समझेंगे बहुत ही जरूरी है भिक्षुक है प्रभु के पास जाता है समीप में त इच्छा उसको प्राप्ट करने के इच्छा है तुर्ण यहिक्षाया मुतिवता मंथे एक को पूपोंने से अप्सर्गों के बाद आने वाला स्थाधातु आत्मनेपद बन जाता पर यहां तो उप्-उपसरग है इसलिए इससे भी नहीं है कर्म का अच्छ से तो है नहीं क्योंकि हाँ प्रभुम कर्म का प्रयोग है इसके बाद वीरपत्नी इतिकस्यसुत्रस्य उधारणम वर्तते वीरपत्नी यह किस का उधारण है अंतरवत पतिवतर नुक से क्या नुक आगम होकर यह वीरपत्नी बना है या इसमें कौन सा नियम लगा है कहने का दात पर यह है नित्यम सपत्नी इत्यादी शब्द बनते हैं सपत्नी वीरपत्नी एकपत्नी इत्यादी तो वीरपत्नी शब्द इसमें नित्यम सपत्नी इत्यादी शब्द कौन कौन से वह लिस्ट आपको देख लेना लेवा है इत्यों दार्ण ये देखिये नयां आय सी एक वार्तिक मिलता है ये पूजक ब्राम्धन वहां गोजक ब्राम्धन होता है यह डैला ंयरा को पूजक ब्राम्धन डीक्लेव पूजक कईया साल कु मार्य इतर। इसका सवाज करेंगे तो सुद्ध रूप क्या बनके निकलेगा अलंकुमारी ही अचरुय है कि यही रूपह सुद्ध हुग, इसके बाद अगरा प्रश्नर दिभाशा सिला थेखा के है, कौन से शिळालेग है, जिसमें या किस्य संबध्ध शिलालेख है जिसमें दो भाशाओं का प्रियोग किया गया है कांधार शिलालेख इसका सही उत्तर है कांधार शिलालेख दिभाशा शिलालेख है इसमें दो भाशाओं का प्रियोग किया गया है कि अब्ध्वाइट के मत में जगत क्या है मिथ्यात्वा है जगन्मित्या अध्वाइट का अगला प्रश्न स्या उदधारणत्यं क्या है गगन कुशुमम वंध्यासुता शुक्तिका रजतम खपुष्पम तो ये शुक्तिका रजतम ये विवर्त का उधारण है विवर्त का मतलब होता है मिठ्या ग्यान हो जाना शुक्ति में रजत का सर्प रज्जु में सर्प का ग्यान हो जाना विवर्त कहलाता है चब गगन शुण तो यह आधार्थ ज्ञान है वंध्या सुथ ये तो हो ही नहीं सकता है तीन जो धरन दिये गए विठ्या का फूल में का पुत्र और कंध कशन तो ये भी आपा का पूल ही है फिर है यह दोलों तो एह एक ही अर्थ्य यह बंध्या सुथ भी वे साही है अगर सुट हो गया तो व destar नहीं रहेगा कि तो इसको सुट नहीं हो दोगते खूइन में फूल फूलाता रही है है संखःी स्वी कृ गत्वानि संथी संथु कहें दवारा कितने है उख है अब इसका सही उत्तर है पंच वीन सती सांख्य ने कितने तत्व स्विकार किये 25 पांच पांच के चार है यानि पांच ज्यानेंद्रियां पांच कर्मेंद्रियां पांच तनमात्राइं पांच महाभूत कुल होगे बीश और फिर प्रकृति पूरुष 22 महत अहंकार और मन 25 हो गये पूरुष प्रकृतियो संसर्गह वरणिता है पूरुष और प्रकृति का संसर्ग कैसा होता है जडा जडवत नहीं होता है पंगु अंध की तरह दोनों का संयोग यानि प्रकृति पूरुष का संयोग होता है तो उ पंगु है पूरुस और अंध है प्रकृती है क्यूंसरा भी इन Grid सोभाने के चलता है ऑर्थ शंगर है विशीत्वी का का तरण गया है तो इसका सही उत्तर क्या होगा सो कि इसके बाद का प्रश्ण है साहकारी प्रमाणानी संती कि इसका सहकारी प्रमान कितने हैं तो है छे प्रमान है सुर्ती लिंग इत्यादी देखना है सुर्ती सबसे प्रकरण सुर्ती प्रकरण नाम लिंग ऐसे कुछ है अभी नाम में मुझे भी भूल गए तो छे सहकारी भूत प्रमान है विनियोग विधी के तो देखना है अर्थ संग्रह अनुसारम अख्यातेन केमुच्चते अर्थासंगरаж के अनुसार आख्यात केंटवारा किसका अभिदान रहता है अक्षा केंटवारा क्या कहा जाता करता कर्म की भावना की करण अ होभाध्या मनसाभ्यांच अमना Chryip jáम भाववना यूंसों के द्वारा भावना कही जाती है यह संग्रह का विश्य है महाँ पर आख्यात्त्व लिंग्त्व इन सभी अंसों से भावना कही जाती है वह भावना दो प्रकार की होती शाब्दी भावना आर्थी भावना अर्थवाद का रश्ण क्या है मैं स्तुति योड़ा मैं प्रसंसा इसा भी होता है स्तुती निंदा थी इन दोन में में किसी भी वीक्ति की किसी भी वाक्य की किसी भी प्रसंसा जांPlus तो वह वाक्य अर्थवाद कहलाता है वह भूर्णाइंऑ कोई टीन पर का होता है गुंवाद्ध और भूता रथवाद सिरिए इसके बाद चावाद प्रीसा और प्रेष्णिन 台 मतलब 24000 लोक वाला है रामयन र्ामयन को हे 14 सहहृसरी संहिता कहा जाता है इसके बाद अगला प्रश्ण है विष्णु सहस्रा साहिनसरानामस्तोत्र कहां पर है यह लिए सहद़र्णा महात्रण महार conservatives ज्यादा तर साहसरानामस्तोत्र महा रभारत में प्राप्त होते हैं एक ललीता साहिनामस्तोत्र है वहailग मिलता है प्राहब्र्म महाभारत का दूसरा पर्व क्या है तो पहला पर्व है आधी पर्व दूसरा पर्व है सभा पर्व तीसरा है वन चौथा है विराट पांच वह उद्योग छठा है भीष्म ब्रह्मवईवर्त पुराणम निवध्धम वर्तते ब्रह्मवईवर्त पुराण का विभाजन किस में मिलता है ब्रह्मवईवर्त पुराण किस में निवध्ध है तो ब्रह्मवईवर्त पुराण में खंड है खंडों से निवध्ध महापुराणे सुनगन नेते पर्व में तो महाभारत है कांडो में ये कांडो में क्या है रामायण है सकंध में महाभागत महापुरान है महापुराने सुन गणनेते महापुरानों में किसकी गणना नहीं है इन चारों में से तो कालिका पुरान यही पहला है जो महापुरानों के अंतरगत नहीं आता महापुरान मारकंडे भविष्य भागवधित्यादी उसमें सकंद पुराण भी है 81100 स्लोकों वाला विश्डव पुराण भी है जिसमें 23000 स्लोक है और अगनी पुराण भी है यह जिसमें प्राया 19000 स्लोक है गैंने हम नमचके 50 chocolates में 15 14iren 4100 स्लोक है तंहर इसके बाद स्रीमक भागवत थे स्रीक्रिकन से जेष्ठ़ पुराण में स्री क्रिस्ञ भगवान के बड़े पुत्र का नाम क्या है बड़े ंसमें कौन है क्या है प्रद्युम्ह श्री कुर्ष्ण का बड़े पुत्र है साम्ब भी कृष्ण के । पुट्र थे जाम्ववति से उद्पन यानि सिरिकृष्ण के जाम्वति सृक्रश्ण और रुक्मनी के पूत्र थे प्रद्युबन है। संकर्षन तो बल्राम का ही नाम था तो वह तो थे नहीं बड़े भाई थे अनिरुद्ध यह प्रद्यूम्न के पुत्र है श्रीकृष्ण के पोते रासपंचाध्याई कहां पर है कि तो रासपंचाध्याई स्रीमत भागवत महापुरान में मिलती है पांच अध्याई जिसमें भगवान विहारंतुम्मनस्चक्रे योगमाया उपास्रता जब भगवान स्रीकृष्ण का विहार करने का मन हुआ तो उन्होंने योगमाया का आश्रे लिया और फिर रास्रीला की तो पांच अध्याओं में बहुत ही उसमें वेदानती लोग वेदानत की बातों को खोज लेते हैं साहितिक लोग साहित की बातों को खोज लेते हैं भक्त भक्तिरस को खोज लेते हैं बहुत कुछ है उसमें अर्थ सास्त्र से चतुर्था अधिकरण वर्तते अर्थ सास्त्र का चौथा अधिकरण कौन सा है तो पहला है विनेया अधिकारिक दूसरा है अध्यक्षप प्रचार तीसरा है धर्मस्थिय चौथा है कंटक शोधन कंटक शोधन यह है चौथा अधिकरण है पंद्रहों अधिकरणों का नाम आपको याद रखना है मेरे टेलिग्राम गुरूप में आप जुड़ेंगे लिंक में डाल दूँगा तो उसमें आपको एक परिशा कारिका वली नाम का पीडियफ मिल जाए सरलता से याद कर सकते हैं जैसे विनयाध्यक्ष धर्मस्तम कंटकम योग मंदले से हमने बनाया विनयाध्यक्ष विनयाधिकारिक याद रहेगा अध्यक्ष से अध्यक्ष प्रचार याद रहेगा धर्मस्त से धर्मस्ति यह याद रहेगा कंटकम से कंटक सोधन याद रहे और उसको चार्ट के आधार के अधार पर समझ सकते हैं संधी कर्म कहां पर उपदिश्ट है धर्मस्थिय में है या अध्यक्षप्रचार में है या योग ब्रत्त में है या फिर शाड़ूम्मे में है इस तरह के प्रशनों के लिए आपको क्या करना है पंदर जो चौदा या उत्तर क्या है धर्मस्त यह क्या है संधी कर्म संधी कर्म कहां पर मिलता है तो इसका सही उत्तर शाडगुण्य में शाटगुल निराम का जो अधिकरन है उसमें ये संधिकर्म का वर्णन मिलता है साम वेधा संप्राप्ता है प्रशन अगला क्या है साम वेधा संप्राप्ता साम वेध कहां से संप्राप्त हुआ सूर्य से या अगनी से या वायू से या वरुन से इसका सही उत्तर है आदित्य से यानि सूर्य से सामवेद के प्रमखरिशी आदित्य हैं अगनी है रिगवेद के रिगवेद कहां से प्राप्त हुआ अगनी से वायू से प्राप्त हुआ ये जुरुवेद और अंगीरा से प्राप्त हुआ था अथरुवेद मनुने अन्नप्रासन का काल क्या कहा है यानि बालक की उत्पत्य ही है बालक का जन्म हुआ है तो उसका अन्नप्रासन कब करवाना चाहिए इसका सही उत्तर है सश्ठे मां से उसके जन्म से छठवे महिने में अन्नप्रासन उसको करवाना चाहिए यह रुखत ए रुखत अब यह क्या है प्रशन समझने के लिए आपको याग्यवर्ग से वर्द्रि का यह यहां क्या कहते हैं अगर विद्वान को धन मिल जाए तो वह कितना गहान करें पूरा गहान कर लेना चाहिए उसको किसी वैसे साधारन विप्रकों मिले तो उसको कितना गहान करना चाहिए वह भी बताया है राजा को अगर कहीं धन मिल जाए तो वह कितना गहान करें वैसे ही मिल जावी ना परिश्रम के तो वह कितना गहान करें और वैसे को मिल जाए धन तो वह कितना गहान करें ऐसा सब कुछ वरणन यहां दूसरे अध्याय में ही प्रारंध में ही दिया गया है तो अगर राजा को निधी मिलती है तो उसका कितना ग्रहाण करें अर्धम, आधा ग्रहाण कर लेना चाहिए आधा उसको दान कर देना चाहिए, अगर विद्वान को कहीं धन मिला है तो विद्वान पूरा संपूर्ण ग्रहाण सर्वम ग्रहाण कर सकता है, इरश्या गण ले क्यों Mogherm Pre Thanh तो वह क्या है वो क्रोधजञ में अगर आपको कुल गुस्ता होगा किसी से उपर तो ही इर्शया किस गण में आते हैं कि इस-स तरह का प्रशन लगभग हर बार एक एक पूछा जाता था इसको कुछ समय से फिर नहीं पूछा जा रहा पूछा जा सकता है रथांग पाने शुष्पालबद का यहाँ सलोख है रशांग पाने पटले नरोचिशाम रिशित तुशाह सम्वलिता विरेजिरे इत्यत्तर रथांग पा पानी कहा गया है क्यों कि रथ क्या होता है रथ को आपको जानते हैं रथ का अंग एक होता है कोई भी रथ का अंग जो मान लिजे पहिया है या जो धज है या मतलब रथ का एक अंग लगाम भी है घोनों का वह रथ का अंग घोनों की लगाम जिसके पानी में है जिसके हाथ इसा है रथांग पाणी भगवान स्रीकृष्ण घोणों की लगाम उनके हाथ में थी अर्जुन के रथ के रथांग पाणी विशेशन वागने स्रीकृष्ण का दिया है इसके बाद पच्पन नंबर का प्रश्ण है आप सब के लिए वो प्रश्ण है कि फले न फूले यह तो नशदिय चरित का एक श्लोक है प्ले न मूले न चभार वारी भूरुहां मुने रिविथ्थम ममयस्य विर्थ यहां कम प्रतिकस्य यम उक्ति ही यह उक्ति किसके प्रत नल के पते नल से हमस कहता है फले न मूले न चभारी भूरुहां मुने रिविथ्थम ममयस्य विर्थ्थय मेरे विर्थिया मुनी की तरह हो गई है मफल और मूल से काम चला रहा हूं पानी से काम चला रहा हूं फिर उसके बाद लेला वधूतत पद्मा कथयंती पक्षपातमधिकम नहां मानसमुपईत केयम चित्रगताराजहम सीवर यह मुक्ति ही कामुद्धिस्य कथिता यह उक्ति किसको उद्धिष्ट करके कही गई है तो यह बहुत ही अगर आपने पढ़ रखा है रतनावली में यह उक्ति तो पता चल जाएगा सही से पता चल जाएगा शकुंतला रतनावली में है ही नहीं द्रुपदी भी रतनावली में नहीं महास्वेता भी रतनावली में नहीं शकुंतला कहां विग्यान साकुंतलम में मिलेंगी, दुरुपदी कहां पे मिलेंगी, आपको गेणी सम्हार इत्यादी कुछ रोड़नाट को में मिल जाएंगी, महास्वेता कादम बरी में मिलेंगी, सागरीका रतनावली में बरनित एक पात्र है, तो सागरीका को करके यहुक्ति कही गई है अब इसके बाद यह कुछ उख्तियां है उन्हीं lied soaking promised विचित्र रूपाः खलूचित्र वृत्या कहां पर मिलता है तो यह किरातार जुरियम का एक वाक्य है इसके बाद पतत्यदोधाम विसारी सर्वतहा यह उक्ति कहां पर मिलती है यह शुशुवालवद का है पहले में तीन दूसरे में चार सिप आरंध होने वाला केवल यही है पहला ही उत्तर आपको पता होता पहले में तीन है तो इसके आधार पर भी आप पकड़ सकते थे कि यह डी वाला सही है पर और आगे भी देख सकते हैं तीर्थोध अकम्चवनिस चनान्यत सुध्धिमरहता है यह तो उत्तर रामचरित का है उत्तपत्ति परिपूता यह क परिपरम पवित्र सीथा हैं उनको कौन दूसरा पवित्र कर सकता है ना तीरत उधक न वहनी को कौन कर सकता है तो उससे भी ज्यादा सुध्ध है लोके ही लोहे भ्याहा कठिर अतरा खलुषनेह मया बन्धपास होते हैं वह इसका यह उकती कहां पर मिलती है यह यह हर्षच रित में मिलती है कि इसके बाद का अग्ला है अमान तरार्थ विच्छेदे बहुत ही अच्छा प्रष्ण दसरों पक्का है पहले ही प्रकास का सबता हो यह कि होता है čई हौ दिया एक जो होता है विंदू वहां अच्छेद कारण होता है मतलब उसमें च्छेद नहीं हो पाता है अर्थों का कहानियों का एक दूसरे से भेदन नहीं हो पाता उसका कारण क्या होता विंदू विज विंदू पता का प्रकरी ये सब जो बताए गए हैं अवस्थाएं अभवन वस्तु संबंध उपमा परिकल्पक यहां पर उपमा परिकल्पक वास्तविक संबंध संभव नहीं है वहां पर निदर्सना अलंकार होता है इसका उधारन वहां क्वशूर्य प्रभववन्सा वाला रगवन्स का स्लोक दिया गया है वृत्वर्ति श्माना नाम कथामसा नाम निदर्सकाह संग्षे पार्थस्तु यह प्रश्न है अईसा मतलब इस लोक अगर आपको याद्ध है तो आप जानते हैं इसको सहीवत्तर बना सकते हैं वृत्वर्ति श्माना नाम कथामसा नाम निदर्सकाह संग्षे पार्थस्त विश्कम्भा मध्यपात्र प्रयोजकाह विश्कम्भ है विश्कम्भ को ही विश्कम्भग भी कहा जाता है तो यह सामान निग्यान होना जाए अगला प्रशन है हर्ष चरीते रशायना कहा रसायन नाम का हर्षचरित में देखे हर्षचरित का अपना पांचवां उच्वास अपने पाठ्थे करम में है उसमें रसायन कौन था वईद्य कुमार का वईद्य जो मतलब महाराज विमार हो जाते हैं मरने वाले रहते हैं मर भी जाते हैं इस उच्वास में पांच उच्व ऐसे कौन ऐसा है जो हेमाद्री गुहाओं में हेम परवत हेम कूट परवत की गुफाओं में दिवस व्यतीत किया कौन था ऐसा तो इसका यह देखिए शुषपालवध का स्लोक है शुषपालवध में पहले सर्ग में मिलेगा नारत जी आते हैं स्रीक्रश्ण को सुनाते हैं कि रावन एसा था रावन एसा था रावन ने इतना सब कुछ किया अत्याचारत उसके भएसे हमें ऐसे एसे दुख लेने पड़े वो कौशिक विश्वामितरजी हेमाद्र गुवाओं में दिवसों को व्यतीत किये थे कौशिक विश्वामितरजी फिर विवुध सद्मानी अपसरसां कतिकुलानी कादंबरिया मुक्तानी कादंबरी में अपसराओं की कितने कुल के बारे में बताया गया है चौदा कूल अफसराओं के बताए गए हैं कादंबरी में बरनित है वो देखना है पर अभी अभी क्या हो गया अभी तो कादंबरी का केवल महा स्वेता वृत्तांत अपने पाठेकर में रह गया तो इस तरह के प्रश्ण संभुनी पर चौदा प्रकार की अफसराओं होती है चौदा कूल की चौश्ण नंबर प्रश्णाप उसका है अभिज्यान साकुंतलम का है सताम ही संदेह पदेशु वस्तसुप प्रमान मंता करण प्रवरत्तया असंसयम सत्र परिग्रहक्षमा यदार्यमस्याम भिलाशिमे मना तो संदेह नहीं है मतलब सज्जन लोग जो होत लुएल लुग news प्रमों अन पिनकर प्रव्ति uns पर्वरती अनपर व्य जो कहे देती है मन जाया स onry इसने हैं तुलना है नहीं इसलिए उत्प्रेक्षा भी नहीं है और संदेह सब्द कहा गया है इसलिए कुछ लोग संदेह लगाएंगे तुक्का लेकिन संदेह गलत है संदेह लंकार जहां पर दो प्रकार की वस्तुओं का संदेह हो कि यह ऐसा है अथ्य है अध्य है अन्यदेव सहरदया लोचनम अन्यदेव सहर्दया लोचना मृतम तत्तान तरे तद्वदेव सूर्थः धन्या लोककार्मते सूर्थः इत्यस्य कहा सया सूर्थः का मतलब क्या है जंग्यार्थ वेंग्यार्थ यहां तो दिया नहीं प्रतियमानार्थ को ही वेंग्यार्थ दूसरा नाम कहा जाता है प् अर्था कहा प्रतियमान आर्थ जो है वह सहरदय के सहरदय लोगों के लिए सहरदय लोचन का अम्रित है प्रतियमान आर्थ फिर इसके बाद अंगीनह रसस्य अचल स्थितयो धर्माह के ये रसस्य अंगीनो धर्माह शवर्यादय इवात्मनाह उतकर सहेतवस्तेश्यू अचल स्थितयो गुणाह अचल स्थिती जिनकी स्थिती विचलित नहीं होती ऐसे कौन है गुण होते हैं रीती तो अव्योव संस्थान विशेष होते हैं अलंकार होते हैं आभुष्ण इत्याधी कटक कुंडल इत्याधी की तरह उरस को आत्मा के रूप में प्रतिश्ठापित किया है सहित्दरपनका यह रहरु मंदप असन्य वेशेशु नाठ्यसास्त्रे नगन्य यथ कंडप के कई प्रकार बताए गये उसमें कौन सा प्रकार इसमें है जो नाठ्यसास्त्र में गिना गया चतुरस्र त wrestling और विक्रिष्ट। यह सभी कहें गें। काथम नमन न्यर्जवला यत्यदी रिता हैं। शमीत रूम सुष कमीवाग निरुच्छि कहा हा। यहा इस उक्ती से कौन प्रेरित करता है। कहा प्रेरिता है। प्रेरित कौन हो रहा है। युद्धिष्ठिर प्रेडित हो रहा है किसके द्वारा द्रोपदी के द्वारा द्रोपदी युद्धिष्ठिर को बोल रही है कथम नमन्युर्ज्वलेत की रातार्जुनियम का यह स्लोख है यह उसके बाद प्रत्वी का गंधवत्व लक्षण है जलस्य अपाम लक्षण बायू का लक्षण है रूप रहीतस परसवत्व परदुख का कोई सविसे वीचित तरकृसंगरा में नहीं है फिर इसके बाद तरक शमगर्हानुसारं तैजस विशयाह कटीविधाय तैजस विशयाह तरकसंगरा में आप देखेंगे तो इसका सही उत्तर है चतुर विधाया इत्यादी भूमि में उत्पन होने वाले भॉं वन ित्यादी तेजसे के विषया है Sketch RA. इत्याधी, उद्र यह ऐ रहने वाला जो अगनी वह रहल रहला है और अगनी तरक संग्रह अनुसारम प्रत्रवियां रूप होता है तरक संग्रह के अनुचारम तत्र प्रत्रवियां सब्त बिधम सातों प्रकार के जो रूप है शुक्ल नील पीत रक्त हरित कपिश चित्र यह जो सातों प्रकार के रूप है सातों प्रकार के रूप प्रत्वी में होते हैं और रूप कहीं होता है मतलब इसमें प्रत्वी में होता है जल में भी रूप होता है क्योंकि जल भी दिखाई पड़ता है जल में कौन सा रूप वायू ना आकास में ना कहीं कहीं रूप होता है वायू आकास काल्दिक आत्मा मन समझगा रूप नहीं होता है कैसरा कि इसके बाद का प्रस्ण है शुक्तों इंदम रजटन इति ग्मार स्टी मरेंच的 इसकल में सहीं उत्तर क्या होगा शुक्ति पड़ी है उसमें अब जा रहें समुद्र के किनारे कहीं है शुक्ति पड़ी हुई है रोड़ पे ही स्टी इत प्यृग रहे है कि चांधी है ऐसा ग्यान क्या होता है अब प्रमा अब यह थार्त39 के नि ग्यानी यह सुकति में जुक कोर разных इसका आ आप प्रमाहि इसका सई उत्तर है अगुद्ध क्वह और यथार्थानुभू इनमें दो जोग विकल्ब कहें फिर अंतिम दो प्रश्ण ये है प्रचावयोव का प्रयोग करना ही परार्थानुमान होता है प्रिर इसके बाद अधो लिखित युगमानाम समीचिन तालिकाम चिनुत जो अधेल लिखित युग महिज़ का सही तालिका हमें बुनाना अर्था बाद कियाए योग यता है पहले में आ। दो यह लेकल से यह ङाँ पिर देखलेतें क्या है तlä něThank an ya čo born अप्रमार होता ही once है अग्रीनाना सिंचति इजय भी नहीं प्रमान है और फिर प्रहरे प्रहरे असहज रितानी यह भी नहीं अप्रमान है इसमें क्या है आकांक्षा विरहत और प्रमानम् यह प्रमानम् में भी कल्रप नहीं कर दो नहीं है सन्निधी नहीं और अगनिना सिंझति में यूग्यता था नहा है। तो दो एकछ चार तीन वाला यहा पहला विकल्प से ही है। आप मिला के देख सकते हैं तो इस वीडियो में आज के इस वीडियो में इतना ही अगला वीडियो लेकर हम श्वेगरी आप सब तक उपस्तित होंगे पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद